नमस्कार, दोपहर वॉर में आपका स्वागत है। मैं हूँ रमन पांडे। आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर में एक बड़ा बयान दिया है। मंदिर निर्माण को लेकर उन्होंने बयान दिया है, मंदिर निर्माण का इशारा किया है। Bharat Samachar के सवाल पर सीएम ने जवाब दिया है कि यथा समय पूरे होंगे सभी काम। उनका यह भी कहना था कि सभी संतों को उन्होंने अयोध्या में आमंत्रित किया है। 6 और 7 नवंबर को भगवान श्री राम के नाम का दिया जलाएँ, इसके लिए उन्होंने संतों को आमंत्रित किया। आपको बता दें, इससे पहले दो दिन दिल्ली में संतों का एक सम्मेलन हुआ और उसमें साफ तौर पर कहा गया है, एक धर्म संसद हुई कि कहीं ना कहीं राम मंदिर के निर्माण का रास्ता सरकार को निकालना चाहिए। दूसरी बात, डेप्यूटी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का बयान आया है कि बाबर के नाम की एक ईंट नहीं लगने देंगे और अयोध्या में राम मंदिर जरूर बनाएँगे। सवाल ये उठता है कि धर्म संसद, धर्मों का, धर्माचार्यों का सम्मेलन दिल्ली में, केशव प्रसाद मौर्य का बयान, योगी आदित्यनाथ खुद जा रहे हैं वहां और संतों को भी बुला रहे हैं, संतों का आह्वान कर रहे हैं। सवाल यह है कि क्या ये मंदिर का काउंटडाउन शुरू हो चुका है, और अगर शुरू हो चुका है तो इसके पीछे तथ्यात्मक आधार क्या है, क्योंकि ये मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित है, सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। तो आखिर इस समय ये जो भी चीजें चल रही हैं, ये क्या किसी प्रोपेगेंडा का हिस्सा है या सचमुच धर्माचार्यों की पहल पे या फिर तमाम लोगों की पहल पे मंदिर निर्माण का रास्ता प्रशस्त हो रहा है। लेकिन प्रशस्त रास्ता कैसे हो रहा है, इसलिए कि कोर्ट में मामला लंबित है और सुप्रीम कोर्ट के आदेश, सुप्रीम कोर्ट का सबको अनुपालन करना है और सबको उसका मान रखना है। तो सवाल यही उठता है घूम फिर के कि आखिर इस पूरी कवायद का मतलब क्या है। हमारे साथ तमाम मेहमान जुड़े हुए हैं, आपसे परिचय करा दें। हर्षचंद्र श्रीवास्तव जी बीजेपी के वरिष्ठ प्रवक्ता हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है, हमारे साथ जुड़े हुए हैं। प्रदीप सिंह जी कांग्रेस प्रवक्ता, आप भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है Bharat Samachar में। वीरेंद्र सिंह हमारे Uttar Pradesh के ब्यूरो चीफ और वरिष्ठ सहयोगी, आप भी जुड़े हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। और दोपहर वार शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको कुछ बयान सुनवाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का दोपहर वार और देखते हैं कि मंदिर का ये जो काउंटडाउन शुरू हुआ है वो काउंटडाउन कितना इफेक्टिव हो सकता है, कितना सार्थक पहल हो सकती है, इसलिए कि उन्नीस में चुनाव भी है।
सभी पूज्य संतों को मैंने दीपावली में अयोध्या आमंत्रित किया है। वे सभी अयोध्या आए, भगवान राम के अयोध्या आगमन के उत्सव में शामिल हों। और आप सबसे भी मैं अपील करूंगा कि भगवान राम के नाम पर छः और सात नवंबर को एक एक द्वीप प्रज्वलित करके हम इस उत्साह को और अच्छा बना दें। ये आप सबके प्रति अपील है।
सारे कार्य यथा समय पूरे होंगे। आप सबको दीपावली की शुभकामनाएं।
रामलला की जन्मभूमि पर बाबर के नाम से कोई स्मारक और कोई इमारत नहीं बनेगी, यह मैं जरूर आश्वस्त करना चाहूँगा एक एक राम भक्त को। जो पूज्य संत हैं सभी चाहते हैं कि रामलला का भव्य मंदिर श्री राम जन्मभूमि पर बने और भारतीय जनता पार्टी ने भी इसका समर्थन किया है। वर्तमान में मामला सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष है। मंदिर निर्माण सर्वोच्च न्यायालय के फैसले के बाद, समझौते के बाद सर्वाधिक संभावना है। जब दोनों संभावनाएं समाप्त होती हैं तो फिर कानून का रास्ता बनता है।
कोई स्थिति नहीं है। मैंने 25 जून को जो घोषणा योगी आदित्यनाथ के सामने अयोध्या में पूज्य नित्य गोपाल दास जी के जन्मदिन पर किया था, आज वही है और दिसंबर में मंदिर बनना प्रारंभ हो जाएगा।
मंदिर बनना प्रारंभ हो जाएगा आप कह रहे हैं, लेकिन क्या वाकई बात हो गई?
बिना विधेयक के, सुनिए, बिना विधेयक के, बिना बिल के, बिना अध्यादेश के आपसी समझौते के आधार पर अयोध्या में रामलला का मंदिर बनेगा और लखनऊ में मस्जिद का निर्माण होगा।
शुरुआत करते हैं दोपहर वार की। सबसे पहले रुख करते हैं अपने सहयोगी वीरेंद्र सिंह का। वीरेंद्र जी, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, रामविलास वेदांती कह रहे हैं कि कोई अध्यादेश की जरूरत नहीं है, आपसी समझौते से मंदिर निर्माण का रास्ता प्रशस्त होगा, मार्ग प्रशस्त होगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का कहना है कि यथासंभव, यथाशीघ्र और यथा समय सारे काम पूरे होंगे। केशव प्रसाद मौर्य का कहना है कि तारीख तो नहीं बताएंगे वो, लेकिन बाबर के नाम की कोई ईंट रखी नहीं जाएगी और मंदिर के निर्माण को दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं सकती। आपसे ये समझना चाहेंगे और इस डिस्कशन में इस चीज़ को उठाना चाहेंगे कि आखिर जब वो सुप्रीम कोर्ट में मामला लंबित है, दूसरी बात कि जो भी पक्षकार हैं उन पक्षकारों के एक प्लेटफॉर्म पर आने की संभावनाएं सभी एक तरह से क्षीण हो गई हैं, तो अभी अचानक से संभावनाएं कहां से नजर आ रही हैं?
रमन जी, जिस तरह से अब माहौल ये बना है और अगर ये माहौल सरकार और पहले बनाती तो लोगों को ये कहने का अवसर ना मिलता कि चुनाव है इसलिए अयोध्या का नाम लिया जा रहा है। लेकिन चलिए, चाहे जब लिया जा रहा है, बीजेपी का जो एजेंडा था, जो राम मंदिर हिंदुत्व का एजेंडा था, देखिए बीजेपी सरकार जब से आई है उसने अयोध्या, मथुरा, काशी इन पर ध्यान तो दिया है और बहुत सारे विकास के काम और दीपोत्सव के काम अयोध्या में ये हर साल शुरू हुआ है। तो ये तो जो अपने धर्म को, जिसके लिए योगी आदित्यनाथ जाने जाते हैं, हिंदुत्व के नेता के तौर पर उनकी पहचान है, उसको वो बढ़ावा दे रहे हैं, उनकी सरकार बढ़ावा दे रही है, इसमें कोई बुराई नहीं है।
लेकिन मुद्दा ये जो मंदिर का है ये बहुत पुराना है और लोगों को यही उम्मीद थी कि जब सेंटर में भी बीजेपी होगी, यूपी में भी बीजेपी होगी, तब तो मंदिर बनने से कोई रोक नहीं सकता। लेकिन अब आज चूंकि मामला न्यायालय में है, न्यायालय भी चाहता है कि अगर दोनों पक्ष आपस में सहमति से कर ले। उसने कहा भी था कि आप आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट का कोई फार्मूला दीजिए, बनाइए, और अगर ये हो जाए तो बहुत अच्छी बात है।
बिल्कुल।
वेदांती जी जो कह रहे हैं, तो सारे झगड़े की जड़ तो खाली बस इतना सा है कि दोनों लोग अगर मान जाएं तो मुकदमे की कोई कोई औचित्य ही नहीं बनता, मुकदमा तो अपने आप स्वतः समाप्त हो जाएगा।
बिल्कुल ठीक बात है। प्रदीप सिंह से उनका रिएक्शन लेना चाहेंगे। प्रदीप जी, यही चीज़ जब कुछ पक्षों ने आ, कुछ समय पहले जब कोर्ट ने ये कहा था कि दोनों पक्ष अगर चाहें तो आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर सकते हैं, उस समय कुछ प्रयास हुए थे, लेकिन सरकार की तरफ से या फिर उतने जोर शोर से प्रयास नहीं हुए संतों की तरफ से भी जितने आज की तारीख में दिख रहे हैं। लेकिन फिर वही घूम फिर के बात आती है कि कोई आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट का क्लियर कट कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा है, तो फिर इस तरह के लगातार बयान आना कि मंदिर बना लेंगे, यथा समय बना लेंगे और कैसे बना लेंगे, ये कुछ समझ में नहीं आता। ये
रमन देखिए, आरएसएस हो या भारतीय जनता पार्टी, जनसंघ आज़ादी के पहले से लगातार इस तरह की बातें कहकर ध्रुवीकरण की कोशिश तो करते रहते हैं, लेकिन राम के नाम पर कभी ईमानदार प्रयास किया क्या? और अयोध्या में राम का मंदिर नहीं बनेगा तो कहाँ बनेगा? देश का एक एक नागरिक ये चाहता है, और भगवान राम लला क्या वहाँ पैदा हुए थे और हर व्यक्ति चाहता है कि वहाँ राम का मंदिर बने। कांग्रेस का स्पष्ट मत है कि वहाँ मंदिर बनना चाहिए, या न्यायालय के आदेश पर या आपसी सहमति पर, या आपसे नहीं, लगातार कांग्रेस का स्पष्ट मत रहा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी क्या कहती है? भारतीय जनता पार्टी कहती है रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे। अदालत में पहुंचते हैं और जो उसके बाद बड़ी बड़ी बड़े बड़े जोर से अपनी बातें कहते हैं और ये कहते हैं कि ये जो ढांचा गिरा है वो हमने गिराया। अदालत पहुंचते ही वहां पे क्षमा याचना करते हैं और कहते हैं हमें उन्मोचित कर दिया जाए सरकार, क्योंकि हम इस षड्यंत्र में शामिल नहीं थे। तो कहां पे आप सच बोल रहे हैं? अदालत में जो बात आपने कही वो सच है, जो बाहर कहते हैं वो सच है।
बिल्कुल।
अब जब रामलला की आप बात करते हैं, आपने साढ़े चार सालों में कोई प्रयास किया क्या? वादा तो आपने कोई पूरे नहीं किए। आपने रोजगार देने का वादा किया था, वहां पर भी आप पीछे करने खड़े नजर आते हैं। आपने आपने महंगाई कम करने का वादा किया था, वो वहां पर पीछे खड़े नजर आते हैं। आपने पंद्रह लाख देने का वादा किया तो वहां पर पीछे खड़े नजर आते हैं। आपने काला धन लाने का वादा किया था, वहां पर भी आप पीछे खड़े नजर आते हैं। मान्यवर, तो कहीं तो आप स्टैंड करिए, आप रामलला का मंदिर ही बना दीजिए। अरे आप जब अधिग्रहण की बात करते हैं तो ये अधिग्रहण तो कांग्रेस की सरकार ने कर दिया था। उसी भूमि अधिग्रहण जो, जो भूमि अधिग्रहण हो चुका है वहीं पर वहीं पर वहीं पर रामलला का मंदिर बनवा दीजिए।
ता, ताल, ताला भी कांग्रेस के रिजिम में ही खुला था।
इतना ही नहीं, हमने तो न्यायालय, माननीय न्यायालय के आदेश पर हमारे ही कार्यकाल में गर्भगृह का ताला खुला था। हमारे कार्यकाल में मूर्ति की स्थापना हुई थी न्यायालय के आदेश से, हमारे ही कार्यकाल में न्यायालय के आदेश से वहां पे पूजा अर्चना शुरू हुई थी। आपने लगातार झूठ बोलने का काम किया, एक कदम भी आप आगे बढ़े हैं क्या? केवल आपने हिंसा कराने का प्रयास किया है, ध्रुवीकरण कराने का प्रयास किया है। आज भी आप सही और स्पष्ट बातें नहीं कर रहे हैं। आज आप ये बातें इसलिए कर रहे हैं ना तो देश के अंदर ना प्रदेश के अंदर। प्रदेश के अंदर आज नौजवान लाठी खा रहा है रोजगार के लिए, आज कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है, महंगाई चरम पर है, पेट्रोल डीजल के दाम चरम पर। आप दीपदान की बात करते हैं, मान्यवर दीपदान कराइए, निश्चित कराइए, दीपदान से अयोध्या गौरवान्वित होगी, लेकिन प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को भी तो कुछ करिए। पचास पचास शहरों में ऐसे आपके पास इक्विपमेंट नहीं है प्रदूषण नियंत्रण करने के लिए, उसके बाद आप दीपदान की बात करते हैं।
बिल्कुल।
ईमानदार प्रयास होना चाहिए, छल नहीं होना चाहिए, भावनाओं को भड़काने का प्रयास नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल ठीक बात है।
अगर आपने ईमानदार प्रयास किया होता तो निश्चित तौर पर जन समर्थन आपको मिलता, लेकिन आप पूरा देश जानता है कि आप झूठ बोल रहे हैं।
हरीश श्रीवास्तव जी हमारे साथ बीजेपी के वरिष्ठ प्रवक्ता जुड़े हुए हैं। हरीश जी, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। धर्माचार्यों का सम्मेलन हुआ और उसमें क्लियर कट अल्टीमेटम दिया गया एक तरह से कि चाहे जैसे भी हो मंदिर का निर्माण होना चाहिए। आज योगी जी का बयान भी आ गया, केशव प्रसाद मौर्य का भी बयान आ गया, संतों से वहां जाने का आह्वान भी किया गया और एक भव्य महोत्सव भी अयोध्या में मनाया जा रहा है। तो कुल मिला जुला के जो ये कहना कि कुछ न कुछ दिवाली में गिफ्ट देंगे योगी आदित्यनाथ जी प्रदेश की जनता को, तो ये किस तरह का एक मैजिकल गिफ्ट होगा और किस तरह का एक सोल्यूशन निकलेगा, इसलिए कि कोई ग्राउंड पे सोल्यूशन तो दिख नहीं रहा है।
नहीं देखिए रमन जी, एक लोकोक्ति है कि आम आदमी की आवाज़ खुदा का नकारा होती है। जिस तरह से पूरी दुनिया में जो लोग हैं, जो रा अयोध्या में राम जन्मभूमि पे राम मंदिर के निर्माण को लेकर के जिस तरह से लोगों की आकांक्षाएं हैं, लोग चाहते हैं और उसकी अभिव्यक्ति कर रहे हैं, तो जो आम आदमी की आवाज़ है वो धीरे धीरे एक साकार रूप लेती है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो बात कही या माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने जो बात कही, उन्होंने वही बात कही जो वैधानिक तौर पे पहले से भाजपा का नेतृत्व और सरकार कहती आई है कि भाई या तो समझौते से या उच्चतम न्यायालय के निर्णय के बाद या फिर जब वो दोनों विकल्पों में से कोई विकल्प नहीं मिलता है तो कानून के रास्ते से। ये बात अवश्य है कि वहाँ राम मंदिर ही बनना है और बट जो संवैधानिक प्रक्रिया है, जो कानून नियम की प्रक्रिया है, उसको पालन करते हुए सरकार वहाँ भव्य राम मंदिर का निर्माण का रास्ता साफ करना चाहती है। और उस दिशा में मुझे लगता है, मुझे पूरा भरोसा है कि माननीय उच्चतम न्यायालय जन भावनाओं को सब समझेगा और इसकी सुनवाई करके इस संदर्भ में निर्णय जल्दी देगा।
हरिशंकर श्रीवास्तव जी, उच्चतम न्यायालय ने तो एक रास्ता दिखाया था आप लोगों को, दोनों पक्षों को रास्ता दिखाया था। उसने ये भी कहा था कि अगर दोनों पक्ष चाहें तो आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर सकते हैं, लेकिन उस समय जितनी तेजी दिखनी चाहिए थी उतनी तेजी दिखी नहीं। सरकार केंद्र में भी आपकी थी, यहाँ भी आपकी थी, तो इस समय जो ये एक मोमेंटम बना हुआ है उसका कोई लॉजिक समझ में नहीं आता है। इसलिए कि दोनों ही पक्षों में से कोई पक्ष ऐसा नहीं है कि किसी प्लेटफॉर्म पे आके बातचीत के लिए तैयार हुए हैं। ऐसा भी नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई चल रही है उसका जल्दी ही कोई हल निकलेगा। लेकिन दिवाली के साथ साथ और दूसरी चीज़ है कि 2019 में इलेक्शन है, तो ऐसा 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 क्या माहौल बना है जिससे आप लोग बहुत आश्वस्त नजर आ रहे हैं?
नहीं, आश्वस्त देखिए, हम तो मैंने आपको बताया कि जिस तरह से पूरी दुनिया के अरबों लोग अब ये जो एक लंबे समय की जो प्रतीक्षा है उनकी, और उस प्रतीक्षा के बाद जो एक उच्चतम न्यायालय ने जो ये डेट आगे की, उसको लेकर के जो लोगों की एक प्रतीक्षा है, उस प्रतीक्षा को लेकर के भी लोगों का सब्र जिस तरह से अब ये है कि भाई अब राम मंदिर नहीं बनेगा तो कब बनेगा, और उच्चतम न्यायालय से सभी की ये अपेक्षा है कि जो जनभावना है उसको भी विचार करे और इस इस विवाद का निर्णय जल्द करे।
जी। चलिए, हमारे साथ आशुतोष वर्मा जी।
जैसा अभी आप वेदांती जी की वे, वे, वेदांती जी अपनी बात कर रहे थे कि समझौते से तो हो सकता है अंदर खाते ही ये लोग, संत समाज के लोग और बाकी लोग कुछ प्रयास हो कि वो एमिकेबल सेटलमेंट हो जाए, जैसा माननीय उच्चतम न्यायालय पहले से कह रहा था।
जी। जी
अगर ये हो जाता है तो इससे बेहतर कोई और बात नहीं होगी।
चलिए, आशुतोष वर्मा जी हमारे साथ सपा प्रवक्ता जुड़े हुए हैं। आशुतोष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आशुतोष जी, वेदांती जी का एक बयान आया था कि अध्यादेश की जरूरत नहीं पड़ेगी, सेटलमेंट हो जाएगा। पहली बात तो ये है कि जो दोनों पक्ष हैं वो दोनों पक्षों की तरफ से कोई इस तरह का बयान नहीं आया। कोर्ट ने बहुत पहले कहा था कि आउट ऑफ कोर्ट आप लोग सेटलमेंट चाहें तो कर सकते हैं, वो कुछ हुआ नहीं। अब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का भी आज बयान आया है कि यथा समय पूरे होंगे सभी काम। केशव प्रसाद मौर्य जी का बयान आ रहा है कि कोई ताकत मंदिर निर्माण रोक नहीं सकती। निश्चित रूप से मंदिर का वहां निर्माण, अयोध्या के जो राम हैं, राम से जन आस्था जुड़ी हुई है और वहां मंदिर बनना चाहिए। लेकिन इसके लिए जो भी सार्थक प्रयास हैं वो सार्थक प्रयास कर कौन रहा है? ये विपक्ष का आरोप है आशुतोष वर्मा जी के अभी जैसे कांग्रेस के जो प्रवक्ता हैं उन्होंने आरोप लगाया है कि महंगाई को रोकने में विफल रही सरकार, नौजवानों को रोजगार देने के मामले में विफल रही सरकार, पेट्रोल डीजल की कीमतें रोकने में, काला धन वापस लाने में विफल रही सरकार। तो अब ये एक तरह से प्रोपेगेंडा के तौर पे ये सारी चीजें की जा रही हैं। आपका मत चाहेंगे?
<laughs> रमन जी बिल्कुल बढ़िया आपने बात पूछी पूछी और मुझे बड़ा तरस आता है कि मेरे भगवान राम, उनकी जो है सारी आस्थाएं 2019 को लेके ही बनती हैं। और मैं आपको एक बार बता दूं कि जैसे ही 2019 का चुनाव हुआ ये सब भूल जाएंगे।
ये सारे जो ये सीजनल राम भक्त आ गए हैं, सीजनल हिंदू जो हो गए हैं, ये सब गायब हो जाने वाले हैं। साढ़े चार साल ना सेंटर में किसी को याद आए भगवान राम कहाँ थे, और पौने दो साल तक ना योगी सरकार को याद आया कि भगवान राम कहाँ थे, क्योंकि विफलताओं की लिस्ट इतनी लंबी है कि आप इनका कार्यकर्ता तक पूछ रहा है कि नेताजी हम किस मुंह से जाएं, हम क्या बताएं कि हमने क्या किया है। तो भाई आखिरी में तो राम के सबके चहेते हैं ही हैं, राम को लेके आओ, चाहे वो ऊपर सेंट्रल से बात करवाओ और चाहे लखनऊ से बात करवाना शुरू करो। तो ये सारा प्रोपेगेंडा 2019 तक भगवान को याद करने का है। एक बार 19 का चुनाव गया, फिर किसी को फिक्र नहीं आएगी कि ये राम मंदिर बन रहा है नहीं बन रहा है, रामलला टेंट में पड़े हुए हैं या रामलला का ये 100 करोड़ की मूर्ति बना रहे हैं।
हरिश्चंद्र श्रीवास्तव जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। हरिश्चंद्र श्रीवास्तव जी, रामविलास वेदांती का ये बयान कि लखनऊ में मस्जिद बनेगी और आपसी समझौते से आ, मंदिर बनेगा अयोध्या में, आखिर किस अथॉरिटी से उन्होंने ये बयान दिया? आप लोगों को कुछ आइडिया होगा, अगर आप लोग आप लोग से बात हुई होगी, कुछ आइडिया होगा आप लोग को?
हेलो
नहीं रमन जी, हमको बिल्कुल आइडिया नहीं है इसके बारे में, वही बता सकते हैं कि वो उन्होंने ये बातें किस आधार पे कही हैं।
राजेश जी मिला रहा हूँ।
और जहाँ तक जो भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, वो भारतीय जनता पार्टी बहुत पहले से स्पष्ट कर चुकी है कि ये मामला उच्चतम न्यायालय के निर्णय के साथ ही इसका मार्ग प्रशस्त होता है, या जैसा समझौते की बात आ रही है कई जगह से कि भाई आपसी एमिकेबल सेटलमेंट से ये हल हो रहा है, तो ये भाई अब राम रामविलास नहीं
नहीं, कहाँ से आ रही समझौते की बात, वही तो हम जानना चाहते हैं। देखिए, Uttar Pradesh की जनता जानना चाहती है कि दोनों पक्षकार जो हैं उनमें से किस पक्ष ने समझौते के लिए अभी बात कही है ताकि इतना प्रोपेगेंडा मचा हुआ है, कहां से आ रही है आवाज?
नहीं, ये रामविलास वेदांती जी ने अगर बात कही तो
स्वघोषित है यह,
तो रामविलास वेदांती पक्षकार कहां है?
इसका तो स्पष्टीकरण वही दे सकते हैं कि कहाँ से बात है।
स्वघोषित है ये रमन भाई, ये स्वघोषित है।
नहीं, रामविलास वेदांती जी ने, वही तो मैं पूछ जानना चाहता हूं कि किस अथॉरिटी से कही है, इसलिए कि दोनों ही जो पक्षकार हैं, दोनों ही तरफ से जो पक्षकार हैं उनकी तरफ से प्रदीप जी कोई बात नहीं आई, उनकी तरफ से कोई सेटलमेंट का कोई प्रयास नहीं हुआ, तो आखिर इतनी अफरा तफरी क्यों मची हुई है प्रदीप जी?
ये राम
नहीं नहीं, बहुत दिक्कत ये नहीं, दिक्कत ये है कि इनको ये लग रहा है कि 2019 के चुनाव में किन मुद्दों को लेकर हम लोगों के बीच में जाएंगे, वरना माननीय उच्चतम न्यायालय ने कोई ये तो कहा नहीं कि हम फैसला नहीं करने जा रहे हैं। वो कह रहे हैं आप इंतजार कीजिए और बेंच बनेगी, फैसले भी होंगे। इतने दिन इंतजार किया है, माननीय उच्चतम न्यायालय का आप इंतजार कीजिए। हाँ, ये बात जरूर है कि आप चूंकि भारत के संविधान तक को नहीं मानते, न्यायालय नहीं मानते, आप मान आप सारे सारी संवैधानिक संस्थाओं को अपनी जेब में रखना चाहते हैं, उन्हें उनका तुष्टीकरण करना चाहते हैं। आज ये यही कारण है कि कई बार आपको ये लगता है कि आप जो चाहते हैं वही करेंगे, संविधान आप तय करेंगे, सारी संस्थाओं को आप अपनी जेब में रखेंगे, आप अपनी पुलिसिंग व्यवस्था करेंगे, इसलिए करेंगे क्योंकि आप हर
हरीश जी,
बंद कर
जगहों पर जो आपने जनता से वादे किए थे वहां पर आप असफल नजर आते हैं।
जी। हरीश जी, एक
आज आपको प्रयास करना चाहिए, एक ईमानदार प्रयास करना चाहिए, माननीय उच्चतम न्यायालय के निर्णय पर भरोसा करना चाहिए।
हरीश जी, एक सवाल Uttar Pradesh की जनता जानना चाहती है कि आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के अगर प्रयास हो रहे हैं या आप लोग कोई प्रयास कर रहे हैं या कोई पक्ष प्रयास कर रहा है तो वो कौन पक्ष है? इसलिए कि जनता भी ये चाहती है कि भगवान श्री राम का, जो कि पूरे भारत के आराध्य हैं, उनका मंदिर वहां बनना चाहिए और इसमें खाली Uttar Pradesh नहीं पूरे देश की जनता चाहती है। लेकिन जनता ये भी जानना चाहती है कि अगर इस समय उसको लेके बयानबाजी हो रही है या उसको लेके कुछ इनिशिएटिव लिया जा रहा है तो आखिर वो कौन ले रहा है इनिशिएटिव, ये जनता जानना चाहती है। हरीश जी।
नहीं, देखिए, जो वेदांती जी ने बात कही, जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने बात कही, वो तो वो उन्होंने कहा है कि हम वहाँ पे कुछ खुशखबरी देंगे, तो ये तो उसके बाद ही पता लगेगा। लेकिन जहाँ तक सवाल है, अभी ये जो हमारे कांग्रेस के मित्र और समाजवादी पार्टी के मित्र बोल रहे थे, ये तो मामला उच्चतम न्यायालय के डेट टालने के बाद ही ये बातें आई। इसमें सरकार का क्या लेना देना, चुनाव का क्या लेना देना, क्योंकि कांग्रेस संविधान को अपनी मुट्ठी में बंद रखती थी।
अरे कैसी बातें कर रहे हैं, हमने तो भूमि अधिग्रहण तक किया था और
श्रीवास्तव जी,
आपातकाल
आप वो भारतीय जनता
साढ़े चार साल
दूसरी पार्टियों ने लगाया था,
पार्टी है जिसने भूमि अधिग्रहण
आपके प्रधानमंत्री
आपातकाल कांग्रेस ने लगाया था,
बिल का विरोध किया था, याद
श्रीवास्तव जी,
संविधान को ताले में बंद कर दिया था।
है आपको? आप वो लोग
साढ़े चार साल
और
आप चाहते
आपके और
कांग्रेस जैसी
ही नहीं कि इस
हमारे प्रधानमंत्री
पार्टी, कांग्रेस जैसी
समस्या का समाधान हो।
एक बार भी
पार्टी जिसने
आप मर्यादा
अयोध्या नहीं गए।
संविधान की किसी मर्यादा का ध्यान में नहीं रखा, वो संविधान की बात करती है।
पुरुषोत्तम राम के मंदिर बनाने के पक्षधर नहीं है, आप इस मुद्दे को जिंदा रहने के पक्षधर हैं, क्योंकि आप जानते हैं जैसे ही यह मुद्दा समाप्त हो जाएगा भारतीय जनता पार्टी समाप्त हो जाएगी।
कांग्रेस को तो अपने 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 कृत्यों के आईने में अपना चेहरा देखना चाहिए। कांग्रेस अपने कृत्यों के आईने में अपना चेहरा देखे पहले, दूसरे को उपदेश देने और दूसरे के ऊपर लांछन लगाने से पहले आप अपने इतिहास भूगोल को देख लीजिए, हो सकता है उसको देख के आपको शर्म आने लगे।
आप जानते हैं कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम का मंदिर अगर बन गया आपके पास कोई मुद्दा नहीं होगा। आप जानते हो क्योंकि आप कुछ कर, आपने अभी तक कुछ किया नहीं है और भविष्य में आपकी कोई योजना भी नहीं है।
तो ये ये जो कांग्रेस का, कांग्रेस जो भ्रमित करना चाहती है लोगों को, कांग्रेस अपना स्टैंड क्यों नहीं क्लियर करती?
आपने नौजवानों को रोजगार नहीं दिया, आप काला धन लेकर आ नहीं पाए, आप पेट्रोल डीजल के दाम घटा नहीं पाए, आप महंगाई घटा नहीं पाए, आप बारह हजार से ज्यादा की मौत, किसानों की मौत को रोक नहीं पाए।
कांग्रेस क्यों नहीं आगे आती स्टैंड क्लियर करने के लिए अगर राम मंदिर बनाना चाहती है?
इन मुद्दों के साथ जब आप सड़कों पर होते हैं और ये बताइए, आप बता, आपको बताना पड़ेगा ना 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 ना, आपको ये बताना पड़ेगा जिस विकास के मुद्दे के साथ आप आए थे वो विकास कहाँ गया है?
तो ये जो कांग्रेस और बाकी लोग की राजनीति का मुद्दा मोहरा बना करके अपनी राजनीति रोटी सेके, ये अब नहीं होने वाला है। जनता समाजवादी हो, कांग्रेस हो, बसपा हो, इन सब की असलियत को समझ चुकी है।
विकास कहीं गुम हो गया क्या? इन मुद्दों पे क्या चर्चा नहीं होनी चाहिए? इन मुद्दों पे 2019 के चुनाव में जाने में आपको डर लगता है क्या? आप कानून व्यवस्था के मुद्दे पे चुनाव में जाने में डर लगता है?
विकास पे तो विकास पे तो आप कभी चर्चा में टिकेंगे नहीं, विकास की चर्चा पे तो आप कभी टिकेंगे नहीं।
इन नौजवानों के रोजगार के मुद्दे पे आपको चुनाव में जाने में डर लगता है? महंगाई के मुद्दे में आपको चुनाव में जाने में डर लगता है?
नहीं, अगर अगर भारत भारत में गरीबी रही, बदहाली रही, अशिक्षा रही, तो वो कांग्रेस के कारण रही।
इसलिए आप मर्यादा पुरुषोत्तम राम के शरणों में हैं और बार बार उनकी भावनाओं के साथ आप राजनीति करते हैं, वो भी ऊपर से खड़े होकर देख रहे होंगे कि ये कौन लोग हैं जिनसे हमने पूरी दुनिया के रचयिता हम हैं और हमारा निर्माण ये करने की बातें करते हैं।
तो विकास के पे, विकास की चर्चा पे कहाँ कांग्रेस टिकने वाली है? कांग्रेस को तो चाहिए कि केवल भ्रम पैदा करके और राजनीतिक रोटियाँ सेके, ये कांग्रेस का एजेंडा हमेशा रहा।
देखना चाहिए आपको और समझना चाहिए, कम से कम मर्यादा पुरुषोत्तम राम के नाम पर छल करना बंद करिए और इस प्रकोप से बचिए। मर्यादा
आशुतोष वर्मा जी,
जी।
पुरुषोत्तम राम के प्रकोप, अगर प्रकोप हुआ तो भारतीय जनता पार्टी का समूल विनाश हो जाएगा।
आशुतोष वर्मा जी, दो दिन पहले जब दिल्ली में
अपनी चिंता करिए, कांग्रेस के लोग अपनी चिंता करने पहले, विनाश किसका हो रहा है देख लें, दूसरे की चिंता छोड़ दें कांग्रेस के लोग।
नहीं आप, अरे वाह, कितने क्या बात, इतना अहंकार आ गया है। मर्यादा पुरुषोत्तम राम के प्रकोप से भी आपको भय नहीं लग रहा है।
कांग्रेस अपने को बचाने की चिंता करे कि कांग्रेस का डूबता हुआ जहाज कहाँ बचेगा, ये कांग्रेस के लोग चिंता करें।
कितने अहंकारी हैं आप। इस अहंकार को समाप्त करिए। आप डरिए, मर्यादा पुरुषोत्तम राम के उस प्रकोप से डरिए। झूठ बोलना बंद करिए,
मैंने कहा कि मर्यादा पुरुषोत्तम के डर से आ, आपकी नाव डूब रही है, आपकी नाव डूब रही है, राम मंदिर बनाने के लिए आगे आइए, हो सकता है आपकी नाव बच जाए।
झूठ बोलना बंद करिए। बानबे तिरानबे में जब भूमि अधिग्रहण बिल हम लेकर आए थे, आप ही वो लोग हैं जिन्होंने भूमि अधिग्रहण बिल का विरोध किया था। अगर आपने वह समय समर्थन किया होता तो मर्यादा पुरुषोत्तम राम आपको अपना आवास मिलता, मंदिर मिल जाता।
मैंने कहा कि कांग्रेस की नाव बचाने के लिए राम ही एक सहारा है,
वीरे, वीर, वीरेन जी,
लेकिन आप वो लोग आप नहीं चाहते थे कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम मंदिर में
कृपा करके कांग्रेस के लोग झूठ बोलना और भ्रम फैलाना बंद करें।
अच्छा वीरेन जी का रुख करेंगे।
विराजमान करें।
वीरेन जी, एक बहुत अहम सवाल है। आपको याद होगा जब ये धर्माचार्यों का सम्मेलन हुआ दिल्ली में, उससे पहले अयोध्या में संत समाज अनशन पर बैठा था राम मंदिर निर्माण को लेके। वहां पे उनको वहां से अनशनकारी संतों को वहां से जबरन हटा दिया गया। उसके बाद से उनमें से एक संत की तबीयत खराब हुई, उनको लखनऊ में दाखिल कराया गया। उनसे मिलने प्रवीण तोगड़िया आए, उनसे उनको मिलने नहीं दिया गया। कंसर्न ये है कि संत समाज भी भरोसे में नहीं है कि आखिर कोई आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की बात हो रही है, वो खुद भी डिमांड कर रहा है। तो मुझे समझ में नहीं आता कि ये सारी चीजें हो क्या रही हैं वीरेंद्र जी।
रमन जी, इस देश में हर हिंदू ये चाहता है कि गंगा साफ हो, अयोध्या में राम मंदिर बने।
बिल्कुल।
अब ये सरकार तय करे जो इसके नाम पर वोट लेती आई है, सरकार कई बना चुकी है, बीजेपी को ये काम करना पड़ेगा। अब ये जनमानस के साथ संतों का भी इस पे दबाव है और ये आखिरी मौका है इनके लिए। अब ये कोई बहाना नहीं ढूंढ पाएंगे कि हमारी केंद्र में सरकार नहीं, हमारी यूपी में सरकार नहीं। इनको मंदिर बनाना चाहिए और इस मामले को ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि 25-30 साल से ये इसमें खून खराबा भी हो चुका, आंदोलन भी हो चुका, सब कुछ हो चुका, सरकारें भी बन चुकी।
बिल्कुल ठीक बात है। आशुतोष वर्मा, आपसे रिएक्शन लेना चाहेंगे।
देखिए, इतनी बढ़िया बात बोली वीरेंद्र सिंह जी ने कि अब इनके पास बहाना नहीं है। और मैं एक बात बहुत अच्छी तरीके से पूछने आता हूँ, मैं भी उतना ही हिंदू हूँ जितना श्रीवास्तव जी हिंदू हैं, जितना वीरेंद्र जी हिंदू हैं, जितने आप भी हिंदू हो। आपको ये ठेकेदारी दी किसने कि आप हमारे राम मंदिर को इस तरीके से पॉलिटिकली यूज करें? किसने दी? मैंने नहीं दी, किसी ने नहीं दी। तो आप ये ठेकेदारी ले किस बात की रहे हो? बानबे से ना आप ताला खुलवाया, आपने जो है हिंसा करवाई, आपने चुनाव जितवाया, आपने उसके नाम पे सारे काम करवाए, लेकिन मंदिर नहीं बनाए। और और एक मिनट एक मिनट एक मिनट रविंद्र जी, आप मेरी बात पूरी होने दीजिए और मैं बिल्कुल बोलने जा रहा हूँ, बिल्कुल।
लेकिन एक बात है, एक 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 बात है आशुतोष वर्मा जी, एक एक बात टोकूंगा मैं, एक बात टोकूंगा, इन्होंने तो ठेकेदारी ली है, चलिए जिसकी भी ठेकेदारी ली, लेकिन राम मंदिर के लिए जो कार सेवक जा रहे थे उन पे गोलियां चलवाने की ठेकेदारी किसने ली थी?
हम्म। नहीं रमन जी, ये गलत है, इस गलत नहीं, इस गलत चीज को मैं खंडन करता हूं।
उसमें उन पे गोलियां चलवाने की ठेकेदारी किसने ली थी?
अरे ने, नेताजी पब्लिक मीटिंग में बोले हैं, नेताजी आपके नेताजी पब्लिक मीटिंग में बोल चुके हैं, आप इससे मुकर नहीं सकते।
कोई भी कोई भी प्रदेश का मुख्यमंत्री होगा तो वो कार सेवकों को उंगली नहीं चलाएगा। वहां पर होने वाले, सुन लीजिए श्रीवास्तव जी, ये गलत ये गलत संदेश मत दिया कीजिए।
ये जो ए, एक वर्ग के वोट के लिए जो आप एक वर्ग के वोट के लिए जो आप गोलियां चलवाए, उसकी उसकी तो अभिव्यक्ति आपके नेताजी पब्लिक
कोई भी मुख्यमंत्री होगा अपने क्षेत्र में होने वाले, क्या चाहते थे कि वहां पे गोधरा कांड हो जाए? क्या चाहते थे हम गुजरात बना दें Uttar Pradesh को?
चलिए अब पुरानी बातों को
एक
मीटिंग में कर चुके हैं।
भूलते हैं, देखिए पुरानी बातों को भूलते हैं, पुरानी बातों को भूलते हैं आशुतोष जी, आशुतोष जी पुरानी बातों को भूलते हैं।
मुख्यमंत्री ने अपने ऊपर स्टैंड लिया था और वहां पे रोका था। इसलिए कभी कोई कार सेवा पे कभी समाजवादी पार्टी ने उंगली नहीं उठाई है।
देखिए लेकिन इतना तो तय है कि हरिश्चंद्र श्रीवास्तव जी या बीजेपी को, इन सब लोग को जवाब ये देना पड़ेगा पूरे देश की जनता को, इसलिए कि केंद्र में भी इनकी सरकार है और यहां भी इनकी सरकार है, और कोर्ट ने भी एक रास्ता सुझाया था कि आउट ऑफ कोर्ट आप लोग सेटलमेंट चाहे तो कर सकते हैं।
रमन जी, बीजेपी का एक क्लेम इसलिए बनता है कि जब मस्जिद गिरी अयोध्या में तो बीजेपी की पांच राज्यों में सरकार बर्खास्त की गई थी, तो बीजेपी का क्लेम बनता है राम मंदिर पर।
जी जी, चलिए अब देखना होगा।
सहानुभूति का क्लेम है ये,
जब वो ढांचा गिरता है तो इनके सारे राष्ट्रीय नेताओं ने पहले तो बड़ी बड़ी बातें की, अदालत में पहुंचकर जब उन्मुक्त की एप्लीकेशन देती है
अब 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 चलिए चलिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
उसके
वहां तो कहते
हरिश्चंद्र श्रीवास्तव जी आपका बहुत
बाद कोई दिखाई नहीं पड़ रहा
हैं कि
बहुत धन्यवाद।
है,
हम नहीं
आशुतोष
कोई नहीं दिखाई
थे,
वर्मा
पड़ रहा है।
सच बोलना सीखिए।
जी, प्रदीप सिंह जी, वीरेंद्र सिंह जी, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग उम्मीद करते हैं ये सारी जो चीजें हो रही हैं, जो सारी कवायद हो रही है, वो हकीकत में तब्दील हो, इसलिए कि Uttar Pradesh की जनता और पूरे देश की जनता, राम चूंकि आस्था का विषय है तो हम सब चाहते हैं कि वहां पर मंदिर बने, लेकिन उसके लिए सार्थक पहल हो, ये भी Uttar Pradesh की जनता चाहती है। आप सबका एक बार फिर से धन्यवाद। रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए। नमस्कार।